Hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग कवरेज लाए हैं इंदौर के रेलवे से जुड़ी सबसे रेड हॉट टॉपिक की। ये टॉपिक है इंदौर से उज्जैन के मध्य चल रहे दोहरीकरण कार्य की, रेल दोहरीकरण कार्य की। दोस्तों, अभी जो हमारी लोकेशन है ये M R train, M R ten bridge और बाणगंगा जो रेलवे क्रॉसिंग है उसके बिल्कुल बीचों बीच ये लोकेशन पर है। आपको सामने एम आर टेन ब्रिज भी दिख रहा होगा और ये हमारा जो एग्जिस्टिंग ट्रैक है ये भी आपको दिख रहा है। इसके बाजू में आप ये देख सकते हैं डबलिंग का कार्य यहाँ पे किया जा रहा है। दोस्तों, बरलई से लेके इंदौर तक अब रेलवे ट्रैक डालना भी स्टार्ट हो गया है सेकंड लाइन पर, और जो हमारा उज्जैन से बरलई तक है वहाँ पे सेकंड ट्रैक ऑपरेशनल भी है, गाड़ियाँ वहाँ पे चल भी रही है। दोस्तों, ये वाला जो हमारा एंड है ये इंदौर वाला एंड है हमारे इस ट्रैक का, और जो ये वाला एंड है ये उज्जैन एंड है या फिर देवास एंड है। दोस्तों, कार्य ने बहुत अच्छी गति पकड़ ली है। इस साल के अंत तक इसकी डेडलाइन भी दी गई है। हो सकता है कि इस साल के अंत तक हम अंत तक हमें ये देखने को मिल जाए कि पूरा इंदौर तक हमें डबलिंग का कार्य देखने को मिल जाए। दोस्तों, वैसे तो जो डबलिंग प्रोजेक्ट है इसके तहत ही हमारे जो लक्ष्मीबाई नगर रेलवे स्टेशन है इसको भी विकास विकसित करने का कार्य किया जा रहा है। उसको भी एक्सटेंशन उस स्टेशन को दिया जा रहा है, बड़ा बनाया जा रहा है उस स्टेशन को। दोस्तों, जैसे कि इंदौर जो स्टेशन है, इंदौर जो शहर है वो मेन लाइन पर स्थित नहीं है, एक मेन लाइन से हट के ये स्टेशन स्थित है। और इस स्टेशन की जो उज्जैन से कनेक्टिविटी थी वो भी एक सिंगल लाइन पर डिपेंडेंट थी। उसी के चलते काफ़ी मांगे, बहुत सालों से मांगे उठ रही थी कि उज्जैन से इंदौर को डबल लाइन किया जाए, क्योंकि ट्रेनें भी जो हैं उनको दो दो ढाई ढाई घंटे लगते हैं इंदौर से उज्जैन, उज्जैन से इंदौर जाने में। अगर नहीं भी लगते हैं तो उनका अलॉटेड टाइम ही दो ढाई घंटे का दिया हुआ है, जिससे कि गाड़ियों की एवरेज गति पे भी काफ़ी सारा असर पड़ता है। दोस्तों, जैसे ही ये डबलिंग कार्य पूरा कर लिया जाएगा और इस पर ट्रेनें ऑपरेशनल हो जाएगी तो मुश्किल से ट्रेनों को सवा घंटे डेढ़ घंटे लगा करेंगे इंदौर से उज्जैन के मध्य, क्योंकि अभी काफ़ी सारी ट्रेनों को मैक्सिमम बार क्रॉसिंग के लिए रुकना पड़ता है। सामने वाली गाड़ी को निकालने के लिए, जो सामने तरफ से आ रही है उस गाड़ी को निकालने के लिए क्रॉसिंग के लिए रुकना पड़ता है, जिससे काफ़ी सारा टाइम वेस्ट होता है और गाड़ियों की एवरेज स्पीड पर भी असर पड़ता है। दोस्तों, अभी यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये अर्थवर्क का कार्य किया जा रहा है और जो हमारी बाणगंगा वाली एक रेलवे क्रॉसिंग है वहाँ पे भी कुछ हलचल देखने को मिली है डबलिंग के रिगार्डिंग। उसकी भी कवरेज हो सका तो बहुत जल्द आप लोगों तक उपलब्ध करवाएंगे।
दोस्तों, बरलई से लेके इंदौर तक 25-26 किलोमीटर का जो हिस्सा है, इस पर भी बहुत अच्छी गति से कार्य अब हो रहा है। ट्रैक डालना भी स्टार्ट हो गए हैं। धीरे धीरे ट्रैक डलता हुआ आ रहा है बरलई तरफ से इंदौर की ओर। और अभी उसी कड़ी में आप यहाँ पे दिख रहा होगा, ये जो बलास्ट वलास्ट को भी डालने का कार्य किया जा रहा है। इसके बाद यहाँ पे ये जो स्लीपर्स रखे हैं, इनको डाला जाएगा और स्लीपर्स के बाद इनके ऊपर ट्रैक डाले जाएंगे। दोस्तों, अगर आपने गौर किया हो तो इंदौर के दो प्रोजेक्ट्स ने पिछले एक दो महीने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी गति पकड़ी है। एक तो अपना ये वाला दोहरीकरण कार्य है इंदौर से उज्जैन वाला, और दूसरा है जो इंदौर से टिही धार वाला रूट। इन दोनों इन दोनों कार्यों ने काफ़ी अच्छी गति पकड़ ली है। और अभी जो इंदौर के ही हम जिसको प्रोजेक्ट बोल सकते हैं, मऊ सनावद वाला, उसने कोई खास गति पकड़ी नहीं है। वो अभी भी कछुए की चाल से चल रहा है और वो कछुए के चाल से ही बनेगा। तो यह था आज का वीडियो दोस्तों, इंदौर-उज्जैन रेल लाइन दोहरीकरण की ताज़ा अपडेट। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा इंदौर, उज्जैन और देवास वासियों के साथ शेयर करिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए आप लोग।